हेलो दोस्तों नमश्कार आदाब सास्त्रिकाल जभीम चुहार मिरा नाम है पवन कुमार और आज के नए वीडियो सेशन में मैं आपका स्वागत करता हूं इस नए वीडियो सेशन का टॉपिक होगा एट टाइगर इंदा जूं एंसी आर्टी क्लास टेंथ की पोयम नमर तीन जिसको लेसल नौरेस के दौा लिखा गया है इस पोग्यम में और आलव 5 स्टेंजा हैं और प्रतेक श्टेंजा में 4 लाइनस हैं तो इस तह से केवल 20 लाइन की पोयम होगी और इसके पांचों स्टेंजा को एक एक लाइन करके हम हिंदी में डिकारेंगे जो भी डिफिकल् अगली दो लाईनों में Leslie Norris बताते हैं कि टाइगर, he का मेंस यहां पर टाइगर से हैं, कि चमकिली धार्यो वाला टाइगर अपने पिंजरे में कुछ कदम घुमता है, कुछ कदम क्यों घुमता है, क्योंकि टाइगर की लंबाई के हिसाव से पिंजरा बहुत छोटा है, इसल उनका निचला भाग मकमल की तरह गद्देदार है बहुत नर्म है तो इसलिए जब वे चलता है तो उसके कदमों के आवास सुनाई नहीं देती है अब क्योंकि लास्ट राइज में बतारे हैं इन हिस क्वाइट रेज कि टाइगर बहुत पावरफुल एनिमल है बहुत सक्ति साली जानवर है लेकिन उसको पिंजने में बंद कर दिया है जिस काण वह क्रोधित है इस्टाइज नमबर टू में टाइगर के कुछ और विशेष्थां को बताते हैं कि उसको एक्चुल में क्या करना चाहिए था तो पॉइट केते हैं He should be lurking in shadow lurking का meaning होता है छिपना तो पॉइट बता रहे हैं कि टाइगर को किसी पेड़ की परच्षाई में छिपना चाहिए था जंगल में यानि टाइगर को जंगल में होना चाहिए था sliding through long grass और जो लंबी घास जहां पर होते हैं छोटे मोटे पेड़ होते हैं वहाँ पर उसको धीरे धीरे खिसकते हुए आगे बरना चाहिए था near the water hall where a plump deer pass ये सब उसको ऐसे इस्थान पर करना चाहिए था जहां पर कोई नदी या तालाब हो जहां से जो मोटे ताजे हीरन खरगूस या और जो छोटे मोटे वाइल एनिमल्स होते हैं वो गुजरे जिससे कि वो उनको अपना शिकार बना सके stage number 3 में आगे बताते हैं कि और उसको क्या करना चाहिए था he should be snarling around houses at the jungle's age point in the lines में बता रहे हैं कि टाइगर को जंगल में होना चाहिए था और जो जंगल के किनारे पर बसे हुए घर हैं उनके आसपास में गुराते हुए दारते हुए घूमना चाहिए था bearing his white fangs, his claws, terrorizing the village terrorizing the village से मतलब है कि जो जंगल के age पर बसे हुए मकान हैं घर हैं उनमें जो रहने वाले व्यक्ति हैं उनको ड्राने के लिए उसको बार करना चाहिए था अपने पंजो को और अपने सफेद दातों को जो नुकीले बड़े बड़े दात हैं उनको खोला चाहिए था साथ साथ धारते हुए उसे जंगल वास्यों को डराना चाहिए था लेकिन अगले इस्टेंजाम में पॉइ्ट कहते हैं बट यानि लेकिन इस को एक कॉंक्रीट सेल में बंद कर दिया है इस्टेंट बिहाईंड बार्स और उसकी सकती सलाखों के पीछे देखी जा सकती है stalking the length of his case ignoring visitors कि वह अपनी सकती का प्रदसन करते हुए जो visitors है उनको ignore करते हुए अपने पिंजने में इधर से उधर चहल कदमी करते हुए घुमता है point आगे बताते हैं he hears the last voice at night की वेर रात में अंतिम आवाज सुनता है अंतिम आवाज किसकी the patrolling cars जो गस्त लगाने वाली पुलिस की गारे हैं उनकी आवाज सुनता है and stays with his brilliant eyes और अपनी जो चमकीली आखे हैं उनसे घूरता है at the brilliant stars जो चमकदार तारे हैं उनको वह घूरता है तो friends I hope कि वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और अगरे वीडियो अच्छा लगा हो तो give a thumb एक thumb देकर जरू जाए like कर दे वीडियो को क्योंकि like करने से motivation बड़ता है पहली बार चैनल पर विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें यह सब दिल्कुल फिर्यॉप कोश्ट है तो बने लिए हमारे साथ में नई वीडियो में मिलेंगे नए कंटेंट के साथ में तो तक के लिए नमस्कार